अब मैं cg board कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों को गणित सब्जेक्ट का आईएमपी क्वेश्चन बता देता हूं। तो अभी मैं आपको छः नंबर वाले मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बताऊंगा। पिछले इससे पहले जो आपका विज्ञान का पेपर हुआ था उसमें देखे होंगे कि छः नंबर का जो जो मैं क्वेश्चन बताया था, अगर आप पूरी तैयारी किए थे सभी क्वेश्चन का तो वहाँ से आपका छः नंबर का छूटा नहीं होगा, मतलब आप बारह नंबर फिक्स पा गए होंगे, बनाए होंगे। तो इस बार भी मैं आपको छः नंबर का यहाँ पे क्वेश्चन बताऊँगा। तो जो जो क्वेश्चन मैं यहाँ पे आईएमपी के तौर पर बताऊँगा वो सारे क्वेश्चन आप लोग अच्छे से तैयार कर लेना, क्योंकि यही क्वेश्चन यहाँ पे आ, मतलब जो छः छः में बारह नंबर करेंगे ना, तो बारह नंबर से यहीं से क्वेश्चन फंसेंगे। तो सबसे पहले हम लोग सत्रहवां प्रश्न को देख लेते हैं, ठीक है। तो सत्रहवां नंबर के प्रश्न में जितने भी प्रश्न हैं, ठीक है, सत्रहवां नंबर में जितने भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को मैं बता देता हूं। तो सत्रहवां नंबर में क्या क्या आईएमपी रहेगा, ठीक है। इसके बाद मैं अठारहवां प्रश्न में आपको कौन कौन से क्वेश्चन देखने को मिलेगा उसको मैं अलग से बताऊंगा। तो पहले हम सत्रहवां को देख लेते हैं, ठीक है। तो सत्रहवां को देखेंगे तो चलो देखते हैं। सत्रहवां प्रश्न में देखो, सिद्ध कीजिए कि यहाँ पे अंडर रूट के अंदर है one minus cos theta upon one plus sine theta, sorry one plus cos theta, ठीक है, बराबर कोसेक माइनस कॉस थीटा यहाँ पे लिखा हुआ ये प्रश्न है, ठीक है। इस प्रश्न का आंसर यहाँ पे लगा हुआ है और इसकी आप अच्छे से तैयारी करना। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन सत्रह नंबर का पहला प्रश्न बता दिया मैंने आईएमपी के तौर पे। चलो दूसरा प्रश्न बताता हूँ आईएमपी में यहाँ पे। इसके बाद समीकरण अंडर रूट तीन टेन थीटा माइनस दो साइन थीटा बराबर जीरो को हल कीजिए। ये भी क्या है, ये भी आईएमपी क्वेश्चन है। इसके आने के चांसेस बहुत कम है, ठीक है। जो मैंने पहला बताया ना वो मोस्ट आईएमपी है, इसके संभावना कम है, फिर भी आप इसकी तैयारी अच्छे से कर लेना, क्योंकि ये भी आईएमपी के तौर पे मैं आपको दे रहा हूँ। और मैं दे रहा हूँ आपको आईएमपी के तौर पे आपको कुछ प्रश्न प्रोवाइड कराऊंगा, ज़्यादा प्रश्न नहीं रहेगा। सत्रह नंबर में आपको देखने को मिलेगा यहीं से, ठीक है। तो सत्रह नंबर के लायक ही मैं क्वेश्चन बताऊंगा। तो यहाँ पे देखो फिर से देखते हैं सत्रह नंबर में, ठीक है। तो यहाँ पे देखो समीकरण हल कीजिए लिखा हुआ है। तो यहाँ पे cos theta upon one minus sine theta plus cos theta upon one plus sine theta बराबर चार, ठीक है। इसे आपको सिद्ध करना है, या इसे दूसरे नाम से, इस नाम से भी जाना जाता है। देख सकते हो यहाँ पे इस नाम से भी इसे जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर भी यहाँ पे लगा हुआ है। एक और प्रश्न मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे है one plus sine theta upon one minus sine theta बराबर tan sec theta plus tan theta, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका भी आंसर लगा है, इसके भी आप अच्छे से तैयारी करना। और मैं आपको क्वेश्चन दे देता हूँ, ठीक है। जितना भी बताऊंगा ये सब सत्रह नंबर में आने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। सिर्फ सत्रह बता रहा हूँ अभी, इसके बाद मैं अठारहवां को बताऊंगा। तो देखो इसके बाद सत्रह समीकरण को हल कीजिए, ठीक है। समीकरण को हल करना है, ये भी छः नंबर क्वेश्चन है। देखो यहाँ पे cos theta upon cosec theta plus एक plus cos theta upon cosec theta minus एक बराबर जीरो, ठीक है। ये है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका भी आंसर यहाँ पे देख सकते हो, इसका भी लगा हुआ है।
फिर यहाँ पे अथवा क्वेश्चन देखते हैं। अथवा में देखो cos theta minus sine theta बराबर अंडर रूट दो साइन थीटा हो तो सिद्ध कीजिए कि, सिद्ध करना है, ठीक है। क्या सिद्ध करना है, cos theta plus sine theta बराबर अंडर रूट दो कॉस थीटा, ये आपको सिद्ध करना है। तो देख सकते हैं ये भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, सत्रह नंबर में ये भी आपको देखने को मिल सकता है इसमें क्वेश्चन में। इसके बाद मैं आपको और क्वेश्चन दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे है साइन सिद्ध, एक सेकंड ना, कहाँ पे है, हाँ यहाँ पे है, ठीक है। समीकरण हल कीजिए, दो sine square theta minus cos theta बराबर एक, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, ये भी छः नंबर के लायक है, ठीक है। तो आप इसकी भी अच्छे तैयारी करना, इसका भी आंसर लगा हुआ है। फिर सिद्ध कीजिए, यहाँ पे देखो sine theta upon one plus cos theta plus one plus cos theta upon sine theta बराबर दो कोसेक थीटा, ठीक है। इसकी भी आप अच्छे से तैयारी करना, ये भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। और आपको एक और क्वेश्चन मैं दे देता हूँ, ठीक है। इसमें मैं टोटल नौ क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो नौवा क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन है उसको भी देख लो। इसके बाद है कॉस थीटा अपान सेक कोष्टक के अंदर, ठीक है, ninety ninety S minus theta plus एक, और इसके बाद plus sine ninety minus theta upon cosec theta minus एक बराबर दो कॉट यहाँ पे है नाइन्टी माइनस थीटा, ठीक है। तो ये भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। तो यहाँ पे मैं सत्रह नंबर में आपको नौ प्रश्न पढ़ने के लिए कहूँगा, ठीक है। तो इन सारे नौ प्रश्नों की आप अच्छे से तैयारी करो, क्योंकि यही से क्वेश्चन बनेंगे सत्रह नंबर में, ठीक है। इसके अलावा और कोई नहीं आएगा। तो आपका छः नंबर फिक्स हो गया यहाँ पे। अब चलो अट्ठारहवां नंबर के लिए बता देता हूँ, ठीक है। तो अट्ठारहवां नंबर में आपको क्या क्या पढ़ना है, तो अट्ठारहवां नंबर आपका इससे भी फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो अट्ठारहवां नंबर में मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, चलो देखते हैं। एक प्रश्न यहाँ पे आपको देखना है, स, आ, किसी समांतर श्रेणी के चौथे पद और आठवें पद का योग चौबीस है तथा छठवें पद और दसवें पद का योग चवालीस है। इस समांतर श्रेणी के पहले तीन पद ज्ञात कीजिए। तो पहले आपको तीन पद ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसका भी आंसर देख लो, तो ये रहा इसका आंसर, ठीक है। सभी का आंसर मैंने यहाँ पे लगा दिया है, आप अच्छे से तैयार कर लेना ये प्रश्न, ये मोस्ट टाइम भी है। फिर आपको और प्रश्न दिखाता हूँ मैं अट्ठारहवां नंबर में जो आने वाला है वही चीज़ ना। इसके बाद है समीकरण हल कीजिए, x प्लस तीन अपान एक्स माइनस दो minus one minus x upon x बराबर सत्रह अपान चार, ठीक है। तो ये प्रश्न आप देख लेना, ये भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ये भी छः नंबर क्वेश्चन में अठारह मतलब अट्ठारहवां नंबर के क्वेश्चन में आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। और दिखाता हूँ मैं मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन यहाँ पे, चलो आगे दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो ये टिक पड़ा है राइट, मतलब बहुत ज़्यादा संभावना है जो राइट पड़ा है ना, ये आने की संभावना और ज़्यादा बढ़ चुका है यहाँ पे, इसलिए मैंने यहाँ पे टिक कर दिया है, ठीक है। यदि ए अनुपात बी और यहाँ पे समानुपात सी अनुपात डी हो तो सिद्ध कीजिए A square minus C square upon B square minus D square बराबर ए सी अपान बी डी, ठीक है। तो ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ये भी ये भी आप लोग देख लेना। फिर यहाँ पे और क्वेश्चन दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो फूलों की एक क्यारी की पहली पंक्ति में तेईस गुलाब तेईस गुलाब के पौधे, दूसरी पंक्ति में इक्कीस गुलाब के पौधे, तीसरी पंक्ति में उन्नीस गुलाब के पौधे इत्यादि। इस क्यारी की अंतिम पंक्ति में पाँच गुलाब के पौधे हैं। इस क्यारी के इस क्यारी में कुल कितनी पंक्तियां हैं, ये आपको बताना है। तो ये भी देख सकते हो, ये भी मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है, ठीक है। आगे मैं दिखाता हूँ और क्वेश्चन, आगे और क्वेश्चन है जो मैंने आपको टिक कराया है, ठीक है। तो वही क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ जो मैंने टिक कराया है। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद देखो अट्ठारहवां नंबर में और क्या देखने को मिल सकता है, एक समांतर श्रेणी का पीवा पद एक बटे क्यूवा क्यू क्यू और क्यूवा पद एक बटे पी है, तो श्रेणी के पी क्यू व पद का मान ज्ञात कीजिए। तो पी क्यूवा पद का मान ज्ञात करना है, तो इसका भी आंसर यहाँ पे लगा है, आप देख सकते हो, ठीक है। इसके बाद मैं आपको और दिखा देता हूँ, दो अंकों वाली एक दो अंकों वाली एक संख्या का सात गुना, ये मोस्ट टाइम भी है ना, ये क्वेश्चन भी इसमें भी राइट पड़ा है, ठीक है। तो दो अंकों वाली एक संख्या का सात गुना अंकों को पलटने पर बनने वाली संख्या के चार गुने के बराबर है तथा संख्या के अंकों का योग तीन है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। तो वह संख्या आपको ज्ञात करना है। तो देख सकते हो हल कैसे हुआ है, यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। इस हिसाब से आपको हल करने हैं और ये ये भी बहुत ही सरल क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। चलो आगे दिखाता हूँ मैं आपको और मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन दिखा देता हूँ। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे अट्ठारहवां नंबर में, यहाँ पे देखो, ठीक है, समीकरण x प्लस एक अपान एक्स माइनस एक माइनस एक्स माइनस एक अपान एक्स प्लस एक बराबर पाँच अपान छः, एक्स बराबर एक नहीं है बराबर, इसके बाद क्या है, माइनस एक भी नहीं है, ठीक है, ये इसका अर्थ है। अब इसका भी आंसर आप देख लो, ये रहा, ठीक है, ये भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, इसकी भी आप अच्छे से तैयारी कर लेना। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, यदि किसी समांतर श्रेणी का पीवा पद पद क्यूवा पद, एक सेकंड ना, यदि किसी समांतर श्रेणी के पीवा पद क्यू और क्यूवा पद पी हो तो पी प्लस क्यूवा पद का मान ज्ञात कीजिए। तो इसका भी आंसर आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे लगा हुआ है, तो आपको यही आंसर आपको लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको कुछ मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बता दिया, ठीक है, और मैं आपको दिखा देता हूँ और कुछ आईएमपी क्वेश्चन है उसको भी दिखा देता हूँ। हाँ ठीक है, यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे है समीकरण को हल कीजिए, ये अट्ठारहवां नंबर में आपको देखने को मिलेगा, समीकरण को हल कीजिए यहाँ पे। इसके बाद है यहाँ पे क्या दिया हुआ है, चार एक्स माइनस पाँच वाई बराबर बीस और तीन एक्स प्लस पाँच वाई बराबर पंद्रह दिया हुआ है, और इसको आपको क्या करना है, हल करना है। कौन से विधि में, यहाँ पे लिखा है आलेख विधि द्वारा, ठीक है, आलेख विधि से हल करना है। तो ये भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, इसकी भी आप अच्छे से तैयारी करना है, यहाँ पे आलेख भी बना है और ये पूरा का पूरा आप लोग देख लेना, ठीक है। चलो आगे दिखाता हूँ मैं इसके बाद और क्वेश्चन दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे यदि ए बी सी किसी समांतर श्रेणी के पी वे क्यू वे और आर वे पद है तो सिद्ध कीजिए कि ए मतलब इंटू में है, ठीक है, Q minus R plus B into R minus P plus C into P minus Q बराबर जीरो है। तो ये आपको सिद्ध करना है, तो ये भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप इन सब की अच्छे से तैयारी करना। फिर एक और प्रश्न है उसको भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे पाँच वर्ष पूर्व मेरी आयु मेरे पुत्र की आयु की दुगनी थी, दस वर्ष पश्चात मेरी आयु मेरे पुत्र की आयु की दुगनी हो जाएगी। मेरी व मेरे पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे वर्तमान आयु ज्ञात करने के लिए कहा है, तो ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ठीक है, इसको भी आप, आप लोग देख लेना, ठीक है। तो इतने प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप इन सभी प्रश्नों की अच्छे से तैयारी करते हैं तो आपका बारह नंबर यहाँ से फिक्स हो गया, ठीक है। तो आप इसकी अच्छे से तैयारी कर लेना, क्योंकि यहाँ से ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा छः नंबर में।